साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Sainik Suvidha पर। सैनिक भाइयों, आज की वीडियो में मैं OROP से जुड़े कुछ मुद्दों पर बात करूंगा, क्योंकि हमारे व्यूवर्स के काफ़ी मैसेज आ रहे हैं जब से OROP-3 के बारे में ये लेटर जारी हुआ है और बहुत सारी अफवाहें भी फैल रही हैं कि OROP-3 की टेबल जारी हो गई है, किस्तों में मिलेगा, कोई कह रहा अगस्त में मिलेगा। तो जो भी बातें हैं इन सभी के बारे में आज के वीडियो में क्लियर करूंगा। तो सैनिक भाइयों, इससे पहले मैं इन सभी बातों के बारे में आगे विचार करूं, आप लोगों को बताऊं, अगर आप Sainik Suvidha चैनल से पहली बार जुड़े हैं, इसका हिस्सा नहीं है, तो इसका हिस्सा बनने के लिए Sainik Suvidha चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसका बेल आइकन ऑन कर लें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप सभी को मिलती रहे। तो चलिए सैनिक भाइयों, देखते हैं हमारे व्यूवर्स के क्या क्या जवाब है, क्या क्या उसका समाधान मैं बताता हूँ। तो पहला मुद्दा है प्रीमेच्योर OROP-3, यानी कि OROP-3 में प्रीमेच्योर को के बारे में क्या होने वाला है। तो सैनिक भाइयों, जैसे कि आप सभी जानते हैं, जिस प्रकार से OROP-2 में 1 जुलाई 2014 के बाद वाले जो भी हमारे प्रीमेच्योर पेंशन आए थे उनको one rank one pension का फायदा नहीं दिया गया, उनकी पेंशन नहीं रिवीजन की गई। तो क्या इस बार OROP-3 में भी ऐसे ही होने वाला है? साथियों, बिल्कुल OROP-3 में भी इसी प्रकार का होने वाला है, क्योंकि अब तक जो सुनने में आया है कि OROP-3 में भी हमारे प्रीमेच्योर रिटायरमेंट को OROP-3 revision का कोई भी फायदा नहीं होगा। और साथियों, मुझे भी कहने में बड़ा बुरा लग रहा है, क्योंकि हमारे प्रीमेच्योर को भी इसका फायदा जरूर मिलना चाहिए, लेकिन सच्चाई यही है कि अभी तक प्रीमेच्योर को इसका फायदा नहीं दिया जा रहा। अगला मुद्दा है, किसको होगा फायदा इसका? तो इसका फायदा किनको होगा? इसका फायदा उन सभी पेंशनर को होगा जो भी पेंशनर 1 जुलाई 2024 से पहले पेंशन आए हैं, छोड़कर जो हमारे प्रीमेच्योर आए थे 1 जुलाई 2014 के बाद, उन सभी को छोड़कर बाकी सभी पेंशनर को इसका फायदा होगा। और इसमें आप लोगों की जो पेंशन रिवीजन होगी वो आप लोगों की होगी आपकी मिनिमम और मैक्सिमम के बेस पर। सैनिक भाइयों, जिस प्रकार OROP-1 में सेम रैंक और सेम लेंथ ऑफ सर्विस को 2013 के आधार पर आपका मिनिमम और मैक्सिमम के आधार पर आपका रिवीजन किया गया, और आपका OROP-2 में 2018 का मिनिमम और मैक्सिमम लिया गया, और इसी प्रकार से OROP-3 में 2023 का मिनिमम और मैक्सिमम का आप लोगों का औसत लिया जाएगा। उसी प्रकार से आपकी पेंशन रिवीजन की, की जाएगी। अभी चलते हैं अगले मुद्दे पर, डिसेबिलिटी पेंशनर।
तो ये क्या साथियों, डिसेबिलिटी पेंशन के बारे में मेरे पास में बहुत सारे मैसेज आए हुए हैं, इसके बारे में भी हमारे पेंशनर पूछ रहे हैं क्या डिसेबिलिटी पेंशन भी बढ़ेगी। तो हाँ साथियों, आपकी डिसेबिलिटी पेंशन भी उसी प्रकार से बढ़ेगी जिस प्रकार से आप लोगों की सर्विस पेंशन बढ़ती है। इसी प्रकार से मिनिमम और मैक्सिमम उसका भी लिया जाएगा, उसी प्रकार से आपकी जो विकलांगता पेंशन है उसमें भी बढ़ोतरी करी जाएगी, उसके ऊपर भी इसी प्रकार से डीए लगाया जाएगा। एमएससीपी वन, टू और थ्री, यानी कि आप लोगों का जो एमएससीपी दिया जाता है आठ साल में नायक एमएससीपी वन और सोलह साल में एमएससीपी टू हवलदार और चौबीस साल में एमएससीपी थ्री नायक सूबेदार। तो साथियों, इसके बारे में भी हमारे काफ़ी व्यूअर्स का कहना है कि सर इनको भी मिलेगा, तो इसमें तो कोई शक वाली बात ही नहीं है, इनको भी पक्का मिलेगा, क्योंकि साथियों ये आपका एमएससीपी रैंक है, ये आपको अगले रैंक की पेंशन दी जाती है। तो इसमें इस प्रकार का कुछ नहीं है कि इनको OROP-3 का रिवीजन का फायदा ना मिले, जबकि OROP 1 में भी मिला है, OROP 2 में भी मिला है, तो OROP-3 में भी मिलेगा। और इसमें जिस प्रकार से OROP 2 में आपका रिवीजन किया गया, जो भी नियम OROP 2 में लागू हुए लगभग लगभग वही नियम आपके OROP-3 में भी लागू होंगे। उसमें कुछ ही बदलाव हो सकते हैं, हुए तो एक दो बदलाव उसमें होगा, वैसे तो कोई उम्मीद नहीं है कि आप लोगों का बदलाव हो, सेम का सेम उसी प्रकार से आपका रिवीजन किया जाएगा। कब से कब तक? तो साथियों मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, जो भी एक जुलाई 2014 से पहले आने वाले जितने भी पेंशन हैं सभी को दिया जाएगा, सिर्फ हमारे प्रीमेच्योर को छोड़कर जो एक जुलाई 2014 के बाद आए हैं पेंशनर, जो प्रीमेच्योर उनको छोड़कर सभी को दिया जाएगा। रही एरियर की बात, काफ़ी लोगों का कहना है इसमें एरियर दिया जाएगा और काफ़ी लोगों का कहना है इसमें एरियर नहीं दिया जाएगा। तो क्या चल रहा है इसमें, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। जैसे कि एक हमारा लोकसभा से प्रेस रिलीज जारी हुआ था, हमारे रक्षा राज्य मंत्री जी ने जवाब दिया था कि एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर अंदर one rank one pension revision का पैसा दे दिया जाएगा। तो यहाँ पर हम फाइनेंशियल ईयर से क्या समझें, तो फाइनेंशियल ईयर का मतलब है 31 मार्च के बाद में, यानी कि 1 अप्रैल के बाद में हर साल फाइनेंशियल ईयर शुरू होता है, अगले 31 मार्च तक होता है। 1 अप्रैल से अगले 31 मार्च तक हमारा फाइनेंशियल ईयर गिना जाता है। जैसे कि हमारा फरवरी में बजट आता है, बजट के बाद में अगले 31 मार्च के बाद 1 अप्रैल से हमारा फाइनेंशियल ईयर शुरू हो जाता है। तो इस बार का जो फाइनेंशियल ईयर है वो 1 अप्रैल से स्टार्ट है और अगले 2025 के 31 मार्च 2025 तक हमारा फाइनेंशियल ईयर ये बनता है। तो इसी के अंदर अंदर हमें एरियर को दिया जाना है। अब वो सरकार के ऊपर है, इसमें हमें कब देती है, इकट्ठा देती है या किस्तों में देती है। तो जहाँ तक मेरा मानना है आप लोगों को एक अप्रैल 2025 से पहले पहले एरियर दे दिया जाएगा। सैनिक भाइयों, इसके अलावा आप लोगों के बहुत सारे सवाल आए हुए हैं, अभी मैं उनके कुछ के जवाब आप लोगों को दे देता हूं। तो सैनिक भाइयों, ये है हमारे व्यूअर्स का पहला मैसेज। इन्होंने लिखा है, मैं एक्स ग्रुप का नायक सूबेदार 18 साल 5 महीने service, tell me my pension, यानी कि इन्होंने 18 साल 5 महीने नौकरी की है और ये OROP-3 की पेंशन पूछना चाहते हैं। तो OROP-3 में इनकी पेंशन होगी 18 साल 5 महीने की, यानी कि ये एक्स ग्रुप के हैं, नायक सूबेदार, इनकी सर्विस है 18 साल 5 महीने। तो इनकी जो टोटल पेंशन बनेगी वो बनेगी उनतीस हज़ार नौ सौ बीस रुपये प्लस इसके ऊपर डीए, जिस पर कार से अभी पचास परसेंट डीए चल रहा था, अभी पचास परसेंट जोड़ दिया जाएगा। अगर उसके बाद में उससे ज़्यादा होगा तो वो ज़्यादा जोड़ दिया जाएगा। अभी देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला सवाल है, मैं आर्मी में 19 साल करके आया हूं, मेरा पेंशन बताओ। इन्होंने यहाँ पर कुछ स्पेलिंग मिस्टेक की है, यहाँ लिखा है मेरा पंडा बताओ, लेकिन ये पेंशन का पूछना चाह रहे हैं दोस्तों। तो इनका पेंशन बनेगी दोस्तों, ये है एक्स ग्रुप के नायक, इन्होंने 19 साल नौकरी करी है, तो इनकी पेंशन बनेगी बाईस हजार एक सौ पचहत्तर रुपये प्लस इसके ऊपर डीए, इतनी इनकी पेंशन बनेगी। ये मैंने इनको जवाब में भी लिख दिया है। अभी देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, प्रीमेच्योर वालों का क्या होगा, यानी कि इसमें भी इन्होंने स्पेलिंग मिस्टेक किया है। यहाँ पे इन्होंने लिखा प्रीमेच्योर वाला किंदा होगा, लेकिन यहाँ पे ये पूछना चाह रहे हैं क्या होगा। जैसे मैंने इसमें भी जवाब दिया कि OROP का प्रीमेच्योर वालों को कोई फायदा भी नहीं मिलता हुआ दिखाई दे रहा। जैसे साथियों मैं अभी पहले भी बता चुका हूँ इसके बारे में, तो इस जवाब सवाल का जवाब तो आप लोगों को मिल ही गया होगा। अभी देखते हैं अगला कमेंट। अगला कमेंट है, नायब सूबेदार 26 ईयर्स ग्रुप के 1 जुलाई 2024 को कितनी पेंशन OROP-3 में होगी, यानी कि ये नायक सूबेदार हैं, 26 ईयर्स इन्होंने नौकरी करी है और ये 1 जुलाई 2024 में इनकी कितनी पेंशन होगी ये पूछना चाह रहे हैं। जैसे ये आपका वाई ग्रुप नायब सूबेदार क्वालिफाइंग सर्विस 26 ईयर, तो इनकी पेंशन हो जाएगी सत्ताईस हजार छह सौ पच्चीस, सत्ताईस छह सौ पच्चीस प्लस डीए, इतनी इनकी पेंशन बन जाएगी यहाँ पे। अभी देखते हैं अगला कमेंट। अगला कमेंट है दोस्तों, वाई ग्रुप 24 ईयर सूबेदार को 2002 का रिटायरमेंट है, उनकी OROP-3 में कितनी पेंशन आएगी, यानी कि वाई ग्रुप क्वालिफाइंग सर्विस 24 ईयर्स रैंक सूबेदार। तो यहाँ देखिए वाई ग्रुप क्वालिफाइंग सर्विस चौबीस ईयर्स, तो इनकी OROP-3 में पेंशन बनेगी तीस हजार दो सौ उनसठ रुपये प्लस डी ए। ये रहा आपका तीस हजार दो सौ उनसठ रुपये प्लस डी ए, इतनी पेंशन बनेगी इनकी। अभी देखते हैं अगला कमेंट। अगला कमेंट, सर आई रिटायर्ड उन्नीस सौ बानवे बी ग्रुप, मेरी पेंशन कितनी बनेगी, टोटल सर्विस चौबीस ईयर्स। तो ये बी ग्रुप में, यानी कि ये बी ग्रुप वाले जो हैं ये वाई ग्रुप में आते हैं, जो पहले बी ग्रुप में थे उन्नीस सौ बानवे में, अभी ये वाई ग्रुप में आते हैं। तो ये अपनी पेंशन पूछना चाह रहे हैं। तो ये यानी कि हवलदार हैं वाई ग्रुप के और चौबीस ईयर्स इनकी सर्विस है, तो इनकी बनेगी चौबीस हज़ार नौ सौ रुपये प्लस इसके ऊपर डी ए, ये टोटल इतनी पेंशन इनकी बनेगी। अभी बढ़ते हैं अगले कमेंट की तरफ। Sir please disability pension for five year service O R O P three will be come salary. तो इसमें सैनिक भाइयों इन्होंने अपना रैंक नहीं लिखा है, फाइव ईयर सर्विस तो लिख दिया लेकिन रैंक नहीं लिखा। ये रिक्रूट से आए हैं या आप नायक थे उस समय पे, या हवलदार थे या सिपाही थे, अगर ये इसमें अपना रैंक बता देते तो, तो मुझे बताने में आसानी होगी। तो इनके लिए मैं यही कहना चाहूँगा ये अपना रैंक बताएँ ताकि मैं इनकी पेंशन के बारे में बता सकूँ। अगला कमेंट है, सूबेदार मेजर चौबीस ईयर सर्विस लेटर दो हज़ार पाँच, सर मेरी मम्मी की पेंशन मिल रही है रुपीज अट्ठारह हज़ार छः सौ सैंतालीस, क्या सर ठीक आ रही है? मैं आपको बता देना चाहता हूँ, सूबेदार चौबीस ईयर्स ये फैमिली पेंशन ले रही है, इनकी पेंशन बिल्कुल ठीक आ रही है, अट्ठाईस हज़ार छः सौ सैंतालीस रुपये इनकी पेंशन बिल्कुल राइट है, इतनी पेंशन इनकी बनती है। अभी बढ़ते हैं अगले कमेंट की तरफ। अगला कमेंट है, ये लिखते हैं, सर नायक ऑनरेडी हवलदार रिटायर्ड उन्नीस सौ सत्तानवे बीस ईयर्स कितना OROP-3 में बनेगा? ये उन्नीस सौ सत्तानवे का रिटायर्ड है, ऑनरेडी हवलदार हैं, क्वालिफाइंग सर्विस बीस ईयर्स है। तो ये रहा आपका group X, group Y, qualifying service बीस ईयर्स, तो इनकी बनेगी बाईस हज़ार एक सौ पचहत्तर रुपये, बाईस एक सौ पचहत्तर ये बनेगी इनकी OROP-3 की पेंशन, प्लस इसके ऊपर डीए, जो भी उस समय पर डीए चल रहा होगा, जैसे अभी पचास परसेंट चल रहा तो पचास परसेंट, और बढ़कर जैसे अभी दो परसेंट या तीन परसेंट या चार परसेंट जो भी बढ़ेगा उसी हिसाब से आपका डीए इस पर कैलकुलेट कर सकते हैं।
अगला कमेंट है कृष्ण के one two double four Shri sir honorary Naik Subedar retired उन्नीस सौ तिरानवे, टोटल सर्विस बाईस years, how much O R O P three revision, यानी कि इन्होंने पूछा है इनकी O R O P three revision में कितनी पेंशन बनेगी। इन्होंने बाईस साल नौकरी की है और ये ऑनरेरी नायक सूबेदार से रिटायर्ड है। तो ये देखिए वाई ग्रुप ऑनरेरी नायक सूबेदार क्वालिफाइड सर्विस बाईस ईयर्स, इनकी पेंशन बढ़ेगी सत्ताईस हज़ार तीन सौ आठ रुपये। ये इनका पेंशन का बेसिक है दोस्तों, इसके ऊपर डीए लगा सकते हैं जो भी चल रहा है, यानी कि सत्ताईस हज़ार तीन सौ आठ प्लस डीए, इतनी इनकी पेंशन बनेगी। बढ़ते हैं अगले कमेंट की तरफ से। सर राम राम, माई मैं नायक सूबेदार तुलसीराम गायवाली अट्ठाईस साल नौकरी करके आया हूँ, लेकिन सूबेदार नहीं हुआ। कहा मेरे पेंशन कौन सी तक की पे मिलेगा, कौन से रैंक का पे मिलेगा? इन्होंने टैंक लिख दिया रैंक को, ये भी थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक है। तो इनको मैं बताना चाहता हूँ, अगर ये नायक सूबेदार से आए हैं तो नायक नायक सूबेदार का ही पे इनको मिलेगा, भले इन्होंने अट्ठाईस साल की हो, क्योंकि आप लोगों का जो एमएससीपी रैंक है वो आपका एमएससीपी नायक, एमएससीपी हवलदार और एमएससीपी नायक सूबेदार तक ही मिलता है, उसके ऊपर कोई एमएससीपी रैंक नहीं है। तो इनको नायक सूबेदार की पेंशन मिलेगी। देखते हैं अगला कमेंट। सर मैं बीस ईयर थ्री डेज हवलदार रैंक में उन्नीस सौ निन्यानवे में पेंशन आया और आर ओ पी टू में मेरा बेसिक पेंशन बाईस हज़ार सात है, ये सही है? मेरे को कितना पेंशन मिलेगा? तो आपकी जो तो आपको बताना चाहता हूँ, आपकी जो बाईस हज़ार सात रुपये जो आपकी पेंशन है बिल्कुल ठीक आ रही है, लेकिन अभी आपको ओ आर ओ पी थ्री में जो पेंशन मिलेगी, जैसे कि आपका ये है वाई ग्रुप हवलदार बीस ईयर्स, इनकी बनेगी तेईस हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये प्लस डी ए, इतनी इनकी पेंशन बनेगी। अभी देखें अगला रैंक, अगला कमेंट है सर नायक सत्रह ईयर्स रिटायर्ड दो हज़ार तीन कितनी ओ आर ओ पी थ्री में पेंशन होगी? तो इनकी पेंशन बनेगी ओ आर ओ पी थ्री में, ये जैसे तो इनकी ओ आर ओ पी थ्री में पेंशन बनेगी, ये वाई ग्रुप के हैं और अगर इन्होंने सत्रह साल नौकरी की है पूरी तो इनको एम एस सी पी हवलदार मिलेगा। एम एस सी पी हवलदार बनने मिलने के बाद में इनकी पेंशन होगी तेईस हज़ार तीन सौ सात रुपये।
प्लस डीए, इतनी पेंशन इनको मिलेगी। तो सैनिक भाइयों, आज के वीडियो में आपने देखे अपने कुछ सवालों के जवाब जो OROP-3 से संबंधित थे, चाहे प्रीमेच्योर रिटायरमेंट से संबंधित हो, चाहे डिसेबिलिटी पेंशन से संबंधित हो, और चाहे एमएससीपी से संबंधित हो, चाहे उनकी क्वालिफाइंग सर्विस से संबंधित हो। सिपाही से लेके और सूबेदार मेजर तक का जिसने भी जितना पूछा है उन सभी का मैंने OROP-3 की पेंशन के बारे में बता दिया है। और साथ ही ये जो मैंने पेंशन आपकी बताई है ये एक्सेप्टेड पेंशन है, ये कोई अभी इसकी फाइनल टेबल जारी नहीं हुई है, लेकिन मेरे मुताबिक इसकी जो निकाली हुई है आप लोगों के लिए लमसम लगभग लगभग वही रहेगी जो मैंने बताया है। इसमें प्लस माइनस एक पर, दो परसेंट ऊपर नीचे हो सकता है। तो सैनिक भाइयों, मेरे द्वारा इसी प्रकार की जानकारी आपको समय समय पर अपने वीडियो में दी जाती है और आगे भी दी जाती रहेंगी। अगर आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथियों में शेयर करें, ताकि सभी पूर्व सैनिक मेरे द्वारा दी गई जानकारी का भरपूर फायदा उठा सकें। सैनिक भाइयों, मिलता हूँ अगली वीडियो में इसी प्रकार की अन्य महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।